हेलो एवरीवन, आज हम class9 chapter 6 tissues करेंगे। बायोलॉजी का जो वन ऑफ द चैप्टर है ये। तो सेल हमने लास्ट इसमें चैप्टर सिक्स फाइव में पढ़ रखा सेल के बारे में। तो सेल जो होता है वो फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ होता है, जो basic and functional, basic functional unit होता है लाइफ का। तो आज हम करेंगे टिश्यू। तो टिश्यू क्या है, हम ये चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन करेंगे, एक एक पॉइंट्स हम पढ़ेंगे फुल्ली, फुल चैप्टर को। तो फर्स्ट जो है यहाँ पर कि from the last chapter we recall that all living organisms are made up of cells. हमने पढ़ा कि सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं किससे बने हुए हैं, सेल से बने हुए हैं। ये लाइन में पढ़ रखा, are made up of cells. और इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी कि जो सिंगल सेल वाले होते हैं, वन सेल वाले होते हैं, परफॉर्म ऑल बेसिक फंक्शंस। तो जो सिंगल सेल जैसे कि अमीबा है, ये भी सिंगल सेल का होने के बाद भी अपने सारे काम भी करता है। जैसे जनरली जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स करते हैं वो अमीबा यूनिसेलुलर हो के भी सारे काम अपने करता है। A single cell carries out movement, intake of food, gaseous exchange and excretion. तो क्या क्या काम हो गया इसमें? मूवमेंट हो गया, मूव करना, इनटेक ऑफ फूड खाना खाना, गैसेस एक्सचेंज हो गया यानी कि ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का जो एक्सचेंज है वो, एंड एक्सक्रिएशन जो वेस्ट है उनको बाहर करना। But in multicellular organism there are millions of cells. Multicellular organism millions of cells होते हैं, millions of cells, and most of this cells are specialised to carry out special function. तो जो बहुत सारे सेल्स होते हैं उसमें कुछ जो ग्रुप ऑफ सेल्स होता है वो एक स्पेशल फंक्शन करता है हमारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में। सिंगल सेल सारे काम तो नहीं करते हैं। Each specialised function is taken up by different group of cell cells. Since these cells carry out only a particular function, they do it very efficiently in human beings. क्योंकि अब ये ग्रुप ऑफ सेल्स है और एक पर्टिकुलर फंक्शन को ही उनको करने को दिया जाता है। जैसे हम एक ग्रुप ऑफ uh, कुछ पीपल बना दिया हमने कि वो कुछ ही काम को करे, तो वो काम को उसी काम पे फोकस करेंगे, उस काम को अच्छे से करेंगे, है ना। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे कि human beings muscle cells contract and relax, muscle cells जितने भी है contract and relax to cause movement, nerve cell carry messages, blood flows to transport food, hormones and waste material and so on. तो ह्यूमन बींग्स में हर जैसे मसल्स का है वो अपना काम कर रहे हैं, मूवमेंट का काम करते हैं। देन Blood flows, blood to transport oxygen, food, hormones and waste material and so on. तो ब्लड मूवमेंट का। इन प्लांट्स जो है, प्लांट्स के अंदर भी वैस्कुलर tissues होते हैं to conduct food and water from one part of the plant to other part. Xylem and phloem के बारे में सुना होगा, जो वाटर को, मिनरल्स को रूट्स से लेके जाते हैं लीव्स तक, एंड then then leave जो है फूड प्रिपेयर करते हैं, खाना बनाते हैं, एंड उसके बाद जो है फ्लोएम सारे पार्ट्स तक फूड को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो ये भी, ये सारे फंक्शन वहाँ भी tissues ये काम करते हैं। तो so multicellular organism shows division of labour. तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि सिंगल सेल सारे काम नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो सारे जो मल्टी सेलुलर काम है वो ग्रुप ऑफ जो सेल्स हैं वो उनको डिवाइड कर दिया कि हाँ तुम ये काम करो, तुम ये, जैसे हमने बहुत सारे लोग हैं तो उनको हमने सबको डिवाइड कर दिया कि तुमको सब ये काम करना है। तो जो ग्रुप ऑफ सेल्स है वो पर्टिकुलर काम को ही करने में पूरी फोकस अपना करते हैं, जिसकी वजह से वो काम जो बहुत ही अच्छे तरीके से होता है। तो सेल्स नेक्स्ट टॉपिक में यहाँ से लेते हैं। So in multicellular organism shows division of labour. तो cells specialized, cells specializing in one function are often grouped together in the body. तो जो अभी हम फिर से बात कर रहे थे कि जो सेल्स है, कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स होता है, उनको एक पर्टिकुलर टास्क दिया जाता है। Specializing in one function are often grouped together in the body. This means that a particular function is carried out by a cluster of cells at a definite place in the body. Cluster of यानी ग्रुप ऑफ सेल्स जो है, फिर उनको एक काम दिया गया और एक पर्टिकुलर बॉडी के पार्ट में वो काम करते हैं। These cluster of cells called a tissue. और इन्हीं ग्रुप ऑफ सेल्स को तो हम टिश्यू को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? टिश्यू को कि group of cells performing a specialized function, group of cells performing a specialized function. तो ग्रुप ऑफ सेल्स जो एक, अ, फं-, एक पर्टिकुलर फंक्शन को करते हैं अच्छे तरीके से, मतलब उन, उस पूरे ग्रुप का एक ही फंक्शन करने में फुल फोकस होता है। तो ऐसे ही बहुत सारे ग्रुप होते हैं जो अपना अपना काम करते हैं, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, tissue. Group of cells, same type के ग्रुप ऑफ सेल्स, ओके। तो अब यहाँ है नेक्स्ट कि this cluster of cells called tissue is arranged या design so as to give the highest possible efficiency. Highest possible efficiency देता है, यानी कि मैक्सिमम जो वो अच्छा काम कर सकते हैं, जितना अच्छा से अच्छा कर सकते हैं वो करते हैं, क्योंकि वो पूरे ग्रुप ऑफ सेल्स का एक ही काम को करने में फोकस उनका होता है, वो यहाँ वहाँ नहीं है, उनका एक ही काम को करने में फोकस है, उस ग्रुप को बनाया ही गया है कि उस काम को करे। अब जैसे यहाँ पर है कि किस तरह के टिश्यू यहाँ पर क्या है, blood, phloem and muscles are all example of tissue. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं टिश्यू के, और भी हम पढ़ेंगे यहाँ पर, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। तो अब डेफिनेशन क्या हो गया इसका, कि a group of cells that are similar in structure and और work together to achieve a particular function forms a tissue. तो ग्रुप ऑफ सेल्स जो कि स्ट्रक्चर में सिमिलर होते हैं और जो एक साथ काम करते हैं एक पर्टिकुलर फंक्शन को पूरा करने के लिए, तो ये है टिश्यू। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है कि are plants and animals made up of same type of tissue. तो हमें पता है कि जो प्लांट्स और एनिमल्स, एनिमल्स होते हैं कंज्यूमर्स होते हैं, ये हेट्रोट्रॉप, अ, मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है। प्लांट्स होते हैं ये ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ये अपना खाना खुद बनाते हैं। तो क्या दोनों सेम टाइप ऑफ टिश्यू से बने हुए हैं? तो नेक्स्ट टॉपिक में हम ये देखते हैं। तो ये टिश्यू का ये डेफिनेशन है। नेक्स्ट टॉपिक करते हैं हम। तो let us compare the structures and function. Do plants and animals have the same structure? Do they both perform similar, uh, functions? इन क्वेश्चंस का हम आंसर नहीं देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। तो नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं। तो यहाँ से कि there are noticeable difference between this two. इधर मतलब हम, मतलब हम देख सकते हैं वैसे ही जो कि बाहर से दिखता है कि प्लांट्स जो है और एन-, जो एनिमल्स हैं उनमें क्या डिफरेंस है। प्लांट्स क्या है, स्टेशनरी हैं, फिक्स्ड हैं, एक ही जगह पर रहते हैं ना, वो मूव नहीं करते हैं। They don't move since they have to be upright, they have and, uh, since they have uh, since they have to अभी अपराइट मतलब उनको सीधे खड़ा होना पड़ता है, जिसकी वजह से they have a large quantity of supportive tissue, support करते हैं उसको स्टैंड अप, uh, सीधे खड़े रहने के लिए। These supportive tissue generally had a dead cells. जो प्लांट के जो सपोर्टिव टिश्यू होते हैं जो उनको सपोर्ट करते हैं स्टैंड अप रहने के लिए, वो जनरली क्या होते हैं, डेड होते हैं। ओके, नेक्स्ट है animals on the other hand move around in search of food, mates and shelter. लेकिन वही एनिमल्स क्या होते हैं, वो यहाँ वहाँ मूव करते हैं, किस लिए करते हैं, या तो खाने के लिए, या मेटिंग के लिए, यानी कि रिप्रोडक्शन के लिए, या फिर शेल्टर के लिए, यानी कि रह, अपने घर रहने के लिए, घर देखने के लिए। तो इन तीनों चीज़ों के लिए उनको मूव करना होता है। तो ये भी हो सकता है कि एनिमल क्यों मूव करते हैं, उनको क्या ज़रूरत है मूव करने की, ये सारी जो है इनके। देन है they consume more energy as compare to plants, most of the tissue they containing are living. अब यहाँ पर क्या है कि उनको सिर्फ प्लांट्स को क्या होता है, सिर्फ स्टैंड ही रहना है, खड़े रहना है, उनको मूव नहीं करना है, वो अपना खाना खुद ही बना लेते हैं। लेकिन एनिमल्स के साथ ये बात नहीं है, उनको खाने के लिए, रहने के लिए, यहाँ वहाँ घूमना है मतलब, तो इनके लिए क्या है, उनको एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है, और ज़्यादा एनर्जी उनसे ज़्यादा चाहिए, इसकी वजह से क्या होता है, उनके मोस्ट ऑफ द सेल्स क्या होते हैं, लिविंग होते हैं।
ठीक है। अनदर डिफरेंस जो है वो between animals and plant cell is in the pattern of growth. Growth के पैटर्न देखे होंगे जनरली जो एनिमल्स हैं या ह्यूमन बींग्स से क्या होते हैं एक टाइम के बाद, जैसे यहाँ से the growth in plants is limited to certain region, while this is not so in animals. There are some tissue in the plants that divide throughout their life. These tissue are located in certain region. तो होता क्या है कि जो प्लांट्स होते हैं वो ग्रो करते हैं, through out their life grow करते हैं, पर एनिमल्स तो ग्रो नहीं करते हैं। पर्टिकुलर टाइम, टाइम के बाद एनिमल्स जो है ग्रो करना स्टॉप कर देते हैं। और सेकेंड थिंग है कि प्लांट्स में जो ग्रोथ होता है, ये लाइन देखो यहाँ से कि between plants growth in plants is limited to certain region while this is not so in animals. Plants में कुछ रीजन में जो होते हैं लिमिटेड होते हैं ग्रोथ, और कुछ रीजन में कंटिन्यूसली ग्रोथ भी होते रहते हैं, जैसे लीव्स हैं, नए नए ब्रांचेज हैं, वो आते रहते हैं। This tissue are localize in certain region, और ये जो, जो ग्रोथ टिश्यू है ये कुछ जगहों पर लोकलाइज होते हैं, जैसे जहाँ पे लीव्स है, जहाँ पे फूल आने हैं, जहाँ पे फ्रूट्स आने हैं, वहाँ पर ये ग्रोथ वाले tissues होते हैं। Based on the dividing capacity of the tissue, various plant tissue can be localize, uh, sorry, classified as growing और meristematic tissue and permanent tissue. तो, uh, बेस्ड ऑन ग्रोइंग की किस, किस, कैसे वो कहाँ पर हैं, उनका लोकेशन कहाँ पे और कैसे ग्रो करेंगे, उसके हिसाब से भी ग्रोइंग या फिर meristematic tissue and permanent tissue पे उनको डिवाइड किया गया उनके tissues को, प्लांट के टिश्यू को। लेकिन एनिमल्स में ऐसा कुछ भी नहीं है। Cells growth in animals is more uniform, so uniformly grow करते हैं मतलब ये एनिमल्स में। So there is no such demarcation of dividing and non dividing regions in animals. इसलिए एनिमल्स में ऐसा कोई रीजन नहीं कि इस रीजन में ग्रोथ होता रहेगा और नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। देन है the structure, the structure organisation of organs and organ system is far more specialised. Next topic हम आगे लेते हैं। The structural organization of organs and organ system is far more specialized and localized in complex animals than even in very complex plants. जो, जो स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑर्गन्स है या फिर ऑर्गन सिस्टम है, जैसे कि हमारे में और, अ, लंग्स है, स्टोमक है, अ, तो इन ये जो होते हैं जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में जो स्पेशली एनिमल्स में जो होते हैं ये और ज़्यादा स्पेशलाइज्ड होते हैं rather than plants. This fundamental difference reflects the different mode of life pursued by life, these two major group of organism. ये तो ये इनका जो बेसिक डिफरेंस है जो इनके टिश्यू में, यही रीज़न है कि इन दोनों के जो लाइफ जो परस्यू करते हैं उनमें भी ये डिफरेंस हमें देखने को मिलता है एनिमल्स एंड प्लांट्स में। Also they are differently adapted for a sedentary existence on one hand plants and active locomotion on the other animals. Plants, uh, जो है मूव नहीं करते हैं और एनिमल्स जो है वो मूव करते हैं। Contributing to this difference in organ system and design, और इसकी वजह से भी उनके ऑर्गन सिस्टम या डिज़ाइनिंग में डिफरेंसेस हैं। अब यहाँ पे हम सारे कुछ पढ़ेंगे डिटेल में, अभी तो हमने जस्ट एक जनरल देखा कि क्या डिफरेंसेस है एनिमल्स एंड प्लांट्स में और जिसकी वजह से उनके tissues में भी डिफरेंस होंगे ही होंगे। In this reference, uh, to this complex, uh, animals and plants bodies that we, we all we will now talk about the concept of tissue in some detail. अब हम टिश्यू के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं plant tissues के साथ। ये जो क्वेश्चन है इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, हम लास्ट में चैप्टर के लास्ट में सॉल्व करेंगे। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, plant tissues में इसको जो ब्रॉडली क्लासीफाई करा गया है, इसको मैं एक इसको ब्रॉडली क्लासीफाई करा गया है। नाउ plant tissues की फर्स्ट जो पार्ट है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक एक्टिविटी दिया हुआ है। यहाँ पर दो जार लिए गए हैं और इसमें हमने ऑनियन रखा है। एक जो दोनों जार में हमने सेम ऑनियन के नीचे पहले वाटर यहाँ पे पानी इसमें भर लेना है यहाँ पर दोनों में, ताकि इसके रूट्स को टच करें, और दो ऑनियन हमने यहाँ पर रख लिए हैं। अब क्या होता है कि इसको देखना है कुछ दिनों बाद क्या होगा, ये द दोनों के रूट्स को देखना है कैसे ग्रो कर रहे हैं। तो हम क्या देखेंगे कि दोनों जो है ना कुछ दिनों बाद इसके जो रूट्स हैं काफ़ी बड़े-बड़े दोनों के हो जाएंगे। फिर क्या करना है, कुछ दिनों बाद इस वाले के रूट्स को हम क्या करेंगे, 1 सेंटीमीटर यहाँ से कट कर देंगे। 1 सेंटीमीटर यहाँ से हम रूट्स को कट कर देंगे और फिर देखेंगे कि क्या हो रहा है इसके अंदर। तो क्या होगा कि यहाँ पर ऑब्जर्वेशन हम क्या देखेंगे कि इसके जो रूट्स हैं ना कंटिन्यूसली और भी ग्रो करेंगे, ये लंबे होते जाएंगे इधर के रूट्स, बट ये रूट्स जो है ना अब बंद कर देंगे जहाँ पे, क्योंकि हमने इसको कट कर दिया है तो अब ये बढ़ेंगे नहीं, इनके जो ग्रोथ रेट में बहुत ही कमी आ जाएगी। ठीक है, तो ये जो ग्रोथ है किसकी वजह से, ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की वजह से। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कुछ पर्टिकुलर जो प्लांट्स के कुछ पर्टिकुलर रीजन में होते हैं और ये काम क्या करते हैं, ग्रोथ का काम करते हैं, प्लांट्स में ग्रोथ का काम करते हैं ये। तो यहाँ पर है नेक्स्ट कि the growth of plants, the growth of plants occur only in certain specific region, जो भी अभी हमने बताया। This is because the dividing tissue also known as meristematic tissue is located only at these points. तो जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है कुछ ही प्ला-, प्लांट के कुछ ही पार्ट्स पर होता है, हर जगह नहीं होता है। तो रूट्स के टिप में प्रेजेंट था मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, तो वो ग्रो कर रहा था। जैसे हमने रूट के टिप्स को यहाँ पर, ये ग्रो कर रहा था, जैसे हमने यहाँ पे कट कर दिया, क्या हो गया, ये ग्रो करना बंद कर दिया। तो depending on the region where they are present, meristematic tissue are classified as. अब मेरिस्टेमेटिक 3 टाइप्स के होते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, मैंने टेबल में शो किया था अभी।
तो कहाँ पर वो प्रेजेंट है उसके अकॉर्डिंग इसको ब्रॉडली थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया है, apical, lateral and intercalary. New cells produced by meristem are initially like those of meristem itself, but as they grow and mature, their characteristics, their characteristics slowly change and they become differentiated as components of the other tissue. तो स्टार्टिंग में वो बिल्कुल सेम रहते हैं, मेरिस्टेमेटिक सारे सेम रहते हैं, फिर धीरे धीरे करके उनका जो, अ, फीचर्स के अकॉर्डिंग उनको हम अलग-अलग क्लासीफाई करते हैं, उनको अलग-अलग कंपोनेंट्स में। तो नेक्स्ट है, ये डायग्राम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि exam में पूछे जाते हैं। तो ये जस्ट प्लांट के एक पार्ट को शो कर रखा है यहाँ पर कि कहाँ पे प्रेजेंट होता है कौन सा टिश्यू। तो यहाँ से हम देख सकते हैं सबसे टिप पर क्या है, एपिकल मेरिस्टेम सबसे टिप पर, फिर ये बीच में क्या इंटरकैलरी, और देन लेटरल मेरिस्टेम, ये साइड साइड में जैसे कि स्टेम के साइड साइड में प्रेजेंट होते हैं लेटरल मेरिस्टेम। अब इनका एक एक करके हम फंक्शन देखते हैं। ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ड्रॉ कर लेना, exam में अगर आता है ना लोकेशन ऑफ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, तो ये डायग्राम ड्रॉ करके हमें लिखना पड़ता है। नेक्स्ट है location of meristematic tissue in plant body, ये कहाँ पर लोकेटेड होते हैं। तो एपिकल, एपिकल से स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो apical meristem is present in the growing tip of stem, roots and increases the length of the stem and the roots. तो ये रूट्स में और बिल्कुल टिप में, स्टार्टिंग के जो स्टेम के जो टिप होते हैं वहाँ पर और रूट्स के टिप पे वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। Then the girth of the stem और root increases due to the lateral meristem. Cambium girth मतलब जो प्लांट के जो वो विड्थ होता है ना, यानी कि कितना मोटा है वो प्लांट, वो जो इंक्रीज होता है धीरे धीरे, वो इंक्रीज होता है लेटरल मेरिस्टेम की वजह से। Intercalary meristem seen in some plants located near the nodes. Nodes यानी कि जहाँ से पत्ते, ये यहाँ पे देख सकते हैं ना, ये इंटरकैलरी है। तो जहाँ से पत्ते जैसे यहाँ पत्ता है, यहाँ से जो लीव्स है वो ये होंगे, तो यहाँ पर फिर ये प्रेजेंट होता है, यहाँ पर इंटरकैलरी जो नोड्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो तीनों के बारे में और exam में आते हुए तीनों में डिफरेंस लिखने के लिए डायग्राम बना करके तो अच्छे से इसको करना है। नेक्स्ट यहाँ पर है फिर कि cells of meristematic tissue are very active, they have dense cytoplasm. तो मेरिस्टेमेटिक का फुल हो जाएगा यहाँ से कि, अ, ये बहुत ही, बहुत ही एक्टिव होते हैं, ये सब लिविंग होते हैं। They have dense cytoplasm, thin cellulose walls and prominent nuclei. इनका क्योंकि ये कंटिन्यूसली डिवाइडिंग सेल्स होते हैं और न्यूक्लियस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है डिवीजन में, जिसकी वजह से इनका, इनका जो न्यूक्लियस, न्यूक्लियाई होता है वो बहुत ही प्रोमिनेंट होता है।
And they lack vacuoles. मैंने जो, जो ब्लैंक स्पेस होता है, स्पेस होता है ना, वैक्यूल्स जो होते हैं वो यहाँ पर नहीं होते हैं। And can we think why they would lack, क्योंकि वैक्यूल्स का मेन फंक्शन देखिए याद होगा जो हमने सेल्स चैप्टर में किया है, स्टोरेज का काम करते हैं, मोस्टली स्टोर करते हैं, सेल सैप होता है उसके अंदर, तो वो ग्रोथ वाले सेल्स की जो वहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है उसकी, इसकी वजह से वहाँ पर होते नहीं हैं। And want to refer the function of the vacuoles, यहाँ पर जो फंक्शन ऑफ वैक्यूल्स का वो वहाँ पर ग्रोथ वाले सेल्स में ज़रूरत ही नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पर वो प्रेजेंट नहीं होते हैं। नेक्स्ट है परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू में फिर simple permanent and complex permanent आ जाता है। Permanent tissue.